तो पंद्रह हज़ार का बजट है और आपको एक अच्छा फाइव जी स्मार्टफोन लेना है तो दस से ग्यारह हज़ार रुपये खर्च करके मोटो का जी थर्टी फोर ले लूँ या फिर हज़ार से पंद्रह सौ रुपये बढ़ा के मोटो का जी फिफ्टी फोर परचेज करूँ। Don't worry, बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो, बहुत ही शॉर्ट में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। पहली बार चैनल के ऊपर आए हो, कंटेंट अच्छा लगे तो लाइक कर देना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। तो सबसे पहले बात करते हैं दोनों के बिल्ड और डिजाइन की। तो देखो, देखने में दोनों फोन काफी अच्छे लगते हैं। दोनों फोन वैसे तो प्लास्टिक बैक लेकर आते हैं, फर्क सिर्फ इतना है कि मोटो जी थर्टी फोर में आपको वीगन लेदर बैक मिलता है और जी फिफ्टी फोर में आपको मैट फिनिश। फिंगरप्रिंट और स्मर्चेस दोनों के ऊपर ही नहीं आते। लेदर फिनिश होने की वजह से जी थर्टी फोर ज़्यादा प्रीमियम लगता है और ज़्यादा स्क्रैचेस प्रिवेंट करेगा। और शायद यही सोच के जी थर्टी फोर के साथ में मोटो वाले ने कोई भी कवर नहीं दिया, जबकि जी फिफ्टी फोर में आपको आउट ऑफ the box ही मिल जाता है। बाकी अगर बात आती है इन हैंड फील की, तो देखो जी थर्टी फोर का ज़्यादा बेटर देखने को मिलता है क्योंकि ये फोन सिर्फ पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ में आता है और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। वहीं जी थर्टी फोर में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, तो ये थोड़ा सा हैवी साइड हो जाता है। दोनों फोन के अंदर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है जो कि दोनों के अंदर काफी अच्छे से काम कर रहा है। तो डिजाइन ऐसी चीज है कि आपको कुछ भी पसंद आ सकता है, आपको मैट फिनिश भी अच्छी लग सकती है और आपको वीगन लेदर भी अच्छा लग सकता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। बाकी डिस्प्ले वाइज अगर बात करें तो दोनों फोन में आपको काफी बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। ऑन पेपर डिस्प्ले फीचर्स तो दोनों फोन में ऑलमोस्ट सेम है, जो डिफरेंस है वो आप देखोगे इनके स्क्रीन रेजोल्यूशन के अंदर। जी फिफ्टी फोर के अंदर फुल एच डी प्लस डिस्प्ले दिया है और जी थर्टी फोर में H D plus. No doubt यहाँ पर डिस्प्ले क्वालिटी, ज्यादा डिटेल्स और कंटेंट वॉचिंग का एक्सपीरियंस आपको मोटो जी फिफ्टी फोर के अंदर बेटर देखने को मिलेगा। बाकी डिस्प्ले में एक और चीज मैंने नोटिस करी, वैसे तो दोनों डिस्प्ले वन ट्वेंटी हर्ट्ज के हाई रिफ्रेश रेट के साथ में आते हैं, लेकिन फुल एच डी डिस्प्ले होने की वजह से जो मोटो जी थर्टी फोर है उसका डिस्प्ले आपको काफी स्मूथ फील होगा। पर साउंड के मामले में दोनों फोन काफी जबरदस्त है क्योंकि दोनों फोन में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं जो कि डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करते हैं। Sound quality और डिटेल्स दोनों फोन के अंदर काफी अच्छे, इवन जो थ्री पॉइंट फाइव का ऑडियो जैक है वो भी आपको दोनों फोन में दिया है। लेकिन सॉफ्टवेयर के अंदर कौन सा फोन सही है, तो देखो दोनों phone almost same software experience करवाते हैं, पर एक चीज जो आपको डिसीजन मेकिंग में काफी ज्यादा हेल्प करेगी वो है इनकी सॉफ्टवेयर अपडेट। वैसे तो दोनों डिवाइस के साथ में आपको एक साल का ओएस अपडेट और तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिलेंगे, लेकिन जो मोटो का जी थर्टी फोर है वो out of the box Android thirteen के ऊपर चल रहा है और जो जी थर्टी फोर है वहां पर आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड फोर्टीन देखने को मिलता है। तो एक ओएस अपडेट को लेकर यहाँ पर जी फिफ्टी फोर थोड़ा सा पीछे रह जाता है। बाकी दोनों फोन का सॉफ्टवेयर काफी अच्छा है, काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज है। जी फिफ्टी फोर में ब्लॉटवेयर थोड़े से ज्यादा मिलते हैं, लेकिन आप उनको अनइंस्टॉल कर दोगे तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस आपका ऑलमोस्ट सेम हो जाएगा। बाकी सिक्योर फोल्डर दोनों फोन के अंदर दिया है, जहां से आप ऐप्स को लॉक कर सकते हो, डुअल ऐप्स बना सकते हो और ऐप को हाइड भी कर सकते हो। अब अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करें तो मोटो जी थर्टी फोर में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइन्टी फाइव प्रोसेसर और मोटो जी फिफ्टी फोर में मीडियाटेक का सेवेंटी ट्वेंटी प्रोसेसर है। दोनों ही डिवाइस के अंदर आपको L P D D R four X RAM मिलती है और U F S two point two का स्टोरेज देखने को मिलता है। अगर आप अंतुतु स्कोर देखोगे तो आप देखोगे जी फिफ्टी फोर के जो स्कोर्स है वो स्लाइटली बेटर निकल कर आते हैं, पर नॉर्मल लाइफ में जो स्कोर वाला डिफरेंस है ये आपको इतना नोटिस नहीं होगा क्योंकि दोनों ही फोन के अंदर आपको ऑलमोस्ट सिमिलर सी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, depend on the variant. G thirty four में एक four G B one twenty eight G B variant आता है, वो आप बिल्कुल मत लेना क्योंकि लॉन्ग टाइम परफॉर्मेंस के हिसाब से वो आपको उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देगा। थोड़े से प्राइस डिफरेंस के अंदर आपको eight G B one twenty eight G B variant मिल रहा है तो फिर आप वो परचेस करना, तो आपको इतना कुछ खास डिफरेंस नोटिस नहीं होगा।
लेकिन बैटरी के मामले में ऑफकोर्स यहाँ पर G54 आगे निकल जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, जहाँ पर थर्टी थ्री वोट की फास्ट चार्जिंग दी है। वहीं G34 में आपको सिर्फ फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी दी है, साथ ही साथ ट्वेंटी वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो बैटरी बैकअप के अंदर डेफिनेटली moto G54 यहाँ पर बेटर ऑप्शन है। वहीं अगर बात करें नेटवर्क की तो दोनों फोन 5G processor के साथ में आते हैं। 5G दोनों के अंदर काफी अच्छे से काम कर रहा है। 5G के बैंड्स भी यहाँ पर अच्छे खासे मिलते हैं। Moto G54 में 5G प्लस कंसिस्टेंट मुझे शो कर रहा था, लेकिन G34 के अंदर वो मुझे कंसिस्टेंट देखने को नहीं मिला। बाकी 5G की स्पीड दोनों ही डिवाइस के अंदर काफी अच्छी देखने को मिल रही थी। इसके अलावा दोनों फोन के अंदर आपको डुअल माइक देखने को मिलता है। कॉल क्वालिटी दोनों की काफी अच्छी देखने को मिलेगी। कॉल रिकॉर्डिंग की अगर बात करें तो दोनों फोन में गूगल डायलर आपको मिलता है, किसी की भी चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग आप नहीं कर सकते। बाकी अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो 60 सेकंड का एक शॉर्ट वीडियो मैंने बना रखा है, वहां से आपको अच्छा खासा जुगाड़ मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जाकर चेकआउट कर लेना। अब वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इन फोन के कैमराज की। लेकिन उससे पहले कहीं पर भी आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर देना, साथ ही साथ एक अच्छा सा कमेंट कर दो ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। अब कैमरा के अंदर दोनों फोन में मेन सेंसर फिफ्टी मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, बट G54 में आपको OIS का फीचर अलग से मिल जाता है और एडिशनली एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी दिया है जो आपको G34 के अंदर नहीं मिलता। दोनों फोन के कैमरा से मैंने फोटोज लेकर देखे, डिटेल्स आपको सरप्राइजिंगली दोनों फोन के अंदर सेम देखने को मिलते हैं, एक कलर और शार्पनेस का फर्क है। Moto G34 के इमेज थोड़े से ब्राइट होते हैं, हल्का सा कलर और सेचुरेशन वहां पर बढ़ा हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से G34 के इमेज कलरफुल और देखने में अच्छे लगते हैं। इसके अलावा जो लाइट कंट्रोल है, जो डायनेमिक रेंज है, वो आपको दोनों फोन के अंदर आपको ऑलमोस्ट सेम सा काम करता हुआ नजर आएगा। बाकी पोर्ट्रेट शॉट्स में एज डिटेक्शन दोनों फोन का डिसेंट टाइप का है, हल्का सा बैकग्राउंड में डिटेल G54 कंसिस्टेंट रखता है। बाकी लो लाइट या फिर नाइट में वैसे तो रिजल्ट सेम होते हैं, बट अगर आप थोड़ा गौर करके देखोगे तो G34 के इमेज थोड़े से ब्राइट होते हैं, कॉन्ट्रास्ट और सेचुरेशन लेवल ज़्यादा होने की वजह से थोड़े से शार्प लगते हैं। वहीं G54 के इमेज क्लोज टू नेचुरल होते हैं। अब G54 के OIS फीचर की वजह से नाइट में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, लाइक वहाँ पर जो फोटोज़ में डिटेल्स होती है वो थोड़ी सी ज़्यादा मेंटेन करता है। अब जितने भी फोटोज़ मैंने आपको बताए सारे गूगल ड्राइव के अंदर सेव कर दिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, खुद जाकर वहां से चेक कर सकते हो। बात करें अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस की, जो आपको सिर्फ G54 के अंदर देखने को मिलता है, वहां से आप डिसेंट टाइप के फोटोज ले सकते हो, लेकिन G34 के अंदर तो ऑप्शन ही नहीं मिलता। वीडियोस की बात करें तो रेयर कैमरा से आप ten eighty P thirty F P S तक के वीडियोस बना सकते हो। G54 में आपको सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन भी मिल जाता है। क्वालिटी अगर आप देखोगे तो दोनों फोन के साथ में अच्छी है, साथ ही साथ स्टेबल वीडियोस भी आप बना सकते हो। अब सेल्फी कैमरा दोनों फोन में सोलह मेगापिक्सल का है। डे टाइम अगर आप फोटोज लेते हो, जूम करके देखोगे तो डिटेल्स दोनों फोन में ऑलमोस्ट सेम सी है। लाइट कंट्रोल भी दोनों का काफी अच्छा है, बस कलर और स्किन टोन्स का फर्क है। G34 कलर और स्किन टोन्स को थोड़ा सा बूस्ट करके दिखाता है और G54 के स्किन टोन्स और कलर नॉर्मल होते हैं। बाकी लो लाइट या फिर नाइट कंडीशन में डिटेल्स दोनों ही फोन ने लगभग बराबर सी मेंटेन की है। जहां Moto G34 के इमेज थोड़े से ब्राइट होते हैं, वहीं G54 कलर और स्किन टोन्स को ज्यादा अच्छे से बैलेंस करता है। बाकी वीडियोस की बात करें तो दोनों फोन के फ्रंट कैमरा से आप ten eighty P thirty F P S तक के वीडियोस बना सकते हो। क्वालिटी दोनों के अंदर सेम है, डिफरेंस कर पाना काफी मुश्किल है, बस हल्का सा कलर डिफरेंस का फर्क है और कुछ नहीं।
तो कैमरा को लेकर ये सीन है कि दोनों फोन के अंदर जो डिटेल्स है वो आपको बराबर देखने को मिलेंगे, बस कलर और स्किन टोन्स का फर्क है। अब इन सारे पॉइंट के बेस पे सवाल आता है कि कौन सा फोन परचेज करें। तो देखो तीन मेजर डिफरेंस आपको मिलता है। पहला तो प्राइस पॉइंट को लेकर जी थर्टी फोर आपको हजार पंद्रह सौ सस्ता मिल जाएगा, एक सॉफ्टवेयर अपडेट ज्यादा देखने को मिलेगा, बस डिस्प्ले क्वालिटी में आपको हल्का सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। बाय the way अगर आप जी थर्टी फोर लेने का प्लान कर चुके हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप four G B one twenty eight G B variant ना लेकर eight G B one twenty eight G B variant के साथ में जाना, अगर आप लॉन्ग टर्म Performance के हिसाब से देख रहे हो। बाकी अगर ये हज़ार पंद्रह सौ का डिफरेंस आपके लिए मैटर नहीं करता, आपको एक फुल एच डी प्लस display के साथ में एक बड़ी बैटरी वाला फोन चाहिए तो फिर ऐसे के अंदर मोटो जी फिफ्टी फोर आपके लिए एक बेटर ऑप्शन है। यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको सब कुछ बता दिया। अगर मेरा तरीका आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना, और कोई भी सवाल है इन दोनों फोन से रिलेटेड तो आप मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।